अक्सर लोगों को लौकी खाना पसंद नहीं होता है, लेकिन आप अगर इस तरह से बनाएंगे तो सभी घर वाले बहुत ही मन से खाएंगे और बिना भूख चार चार रोटियां खा जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। तो मैंने यहाँ पे लौकी ली है, लौकी को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो अब हम इसको पील करेंगे। तो फ्रेंड्स, लौकी खरीदते समय आप इसमें थोड़ा सा ये ध्यान रखें कि लौकी में अंदर बीज नहीं होने चाहिए। तो सॉफ्ट छोटी लौकी लें, तभी आपकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो हम इसे छील लेते हैं। तब तक आप मुझे ये बताइए, आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी, कौन से स्टेट से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको पर्सनली thank you बोल सकूँ। तो इस वीडियो का thank you किसे जाता है ये आप मेरी अगली वीडियो में देखेंगे। और पिछली वीडियो का thank you जाता है कल्पना गोस्वामी जी भुज से, ललित रुइया जी कोलकाता से, मोहम्मद जमी जी लाहौर से। Thank you so much all of you. तो यहाँ पे देखिए मैंने लौकी को छील लिया है, फिर मैंने इसको दोबारा वॉश किया है, फिर हम इसको इस तरह से कट करेंगे। तो इसे हमें इस तरह से गोल स्लाइस में कट करना है और अब हमें इसमें इस तरह से क्रॉस में चीरे लगाने हैं। तो आप देख रहे हैं ना, जैसे ही मैंने पीस कट किए हैं उतने ही आप थिक पीस कट करें। बहुत ज़्यादा पतले या फिर बहुत ज़्यादा मोटे पीस आपको नहीं काटने हैं। और सारे पीसेस में मैंने इस तरह से कट का निशान लगा लिया है ताकि इसमें मसाला अच्छे से अंदर तक चला जाए। तो अब हम यहाँ पे मसाला बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और करीब आधा छोटा चम्मच लिया है मैंने मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच लिया है मैंने लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो अदरक जिंजर दोनों का पेस्ट ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ लहसुन का ही पेस्ट लिया है और थोड़ा मैंने यहाँ पे सरसों का तेल मिक्स किया है। तो यहाँ पे आप सरसों का तेल ही इसमें ऐड करें और कोई तेल ना ऐड करें। और आप चाहें तो आप इसमें थोड़ा सा दही भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने आज इसको कुछ डिफरेंट फ्लेवर में बनाया है तो मैंने यहाँ पे दही नहीं ऐड किया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पाउडर और ऐड कर दिया है। बस यहाँ पे मसाला हमारा देखिए तैयार है, लेकिन थोड़ा सा ये अभी टाइट लग रहा है हमें, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि ये थोड़ा सा गीला हो जाए। इस तरह से देखिए। तो अगर आप इसमें दही मिक्स कर रहे हैं तो पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि दही अपने आप में थोड़ा सा पतला होता है। और हाँ, आप चाहें तो आप इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नमक नहीं ऐड किया है अभी। और अब हम इस मसाले को ब्रश की हेल्प से इस तरह से हर पीस पे लगा देंगे। तो बहुत ज़्यादा नहीं हमें इसको लगाना है, थोड़ा थोड़ा सा ही लगाना है। और आप चाहें तो दोनों साइड भी लगा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से थोड़ा सा इधर भी लगा देते हैं ताकि लौकी का हर एक पीस बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल हो। और यहाँ पे देखिए सारे में मसाला अच्छे से अंदर तक चला जाए।
तो इस तरह से हम अपनी सारी जो लौकी है उसमें लगा लेते हैं ये मसाला। तो फ्रेंड्स, अगर आपने इस तरह से कभी लौकी की सब्ज़ी बना के खाई है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये भी मुझे ज़रूर बताना। तो देखिए, इस तरह से मैंने सारे पीसेस में मसाले को अच्छे से लगा दिया है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। इसके पहले हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। अगर आपने मसाले में नमक ऐड किया है तो आप ऊपर से ना ऐड करें। तो इस तरह से ऐड करने से इसमें थोड़ा सा पानी रिलीज होगा और ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो देखिए, तब तक यहाँ पे गैस पे एक तवा रखेंगे, तवा या फिर पैन आप कुछ भी ले सकते हैं। फिर यहाँ पे थोड़ा सा इसमें ऑयल डालना है, करीब दो छोटा चम्मच। तो फिर हम यहाँ पे इसमें लौकी के पीसेस ऐड कर देंगे। तो जितनी बड़ी आपकी कढ़ाई है, तवा है या फिर पैन है, उतने ही आप इसमें पीस ऐड करें। तो यहाँ पे देखिए, मैंने इस तरह से इतने सारे इसमें पीस रख दिए हैं और अब हम थोड़ा सा ऑयल इसमें और डाल देंगे क्योंकि ऑयल थोड़ा सा कम लग रहा है उस तरह। तो यहाँ पे ऑयल डाल देंगे थोड़ा सा और बस इनको हम हाई टू मीडियम हीट पे इन्हें हम रोस्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा लो हीट पे नहीं करना है। तो यहाँ पे थोड़ी देर बाद हम इन्हें पलट देंगे, करीब एक से डेढ़ मिनट बाद। तो देखिए, एक साइड थोड़े से ये इस तरह से रोस्ट हो गए हैं। तो इस तरह से जब आप रोस्ट करेंगे ना तो इसमें बहुत ही ज़्यादा स्मोकी फ्लेवर आता है। तो आप इस तरह से एक बार ये सब्ज़ी बना के खाएं, आपको बस स्वाद ज़िंदगी भर याद रहेगा। बहुत ही लाजवाब बनती है। तो लौकी की और भी रेसिपी मेरे चैनल पर हैं, अगर आप देखना चाहते हैं तो जाइए विजिट कीजिए, तो आपको एकदम नई नई लौकी की सब्ज़ी की रेसिपी मिलेंगी। तो यहाँ पे देखिए, मैंने इन्हें अच्छे से अलटते पलटते हुए रोस्ट कर लिया है और ये करीब करीब फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तक कुक भी हो गए हैं। तो बहुत ज़्यादा हमें इन्हें गलाना नहीं है, ना ही बहुत ज़्यादा क्रिस्प करना है। जब इस तरह से इसमें कलर आ जाए तभी हमें इसे निकाल लेना है। तो दोनों बैच को मैंने देखिए रोस्ट कर लिया है और इसमें बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आ रहा है। आप देख रहे हैं ना कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं अभी से, और सब्ज़ी बनेगी तो बस खाते रह जाएंगे आप। तो अब मैंने यहाँ पे लिए हैं आलू, दो आलू मैंने लिए हैं। अगर आप चाहें तो आप आलू स्किप कर सकते हैं। तो आलू को भी मैं वैसे ही कट करूँगी जैसे मैंने लौकी कट की है, इस तरह से पीसेस में। और ध्यान रखें, आलू के पीसेस को भी हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं कट करना है, थोड़ा सा पतला ही कट करें। और इन्हें मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी अब। और यहाँ पे अब मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में मैंने करीब तीन छोटा चम्मच तेल डाला है और इसमें डाल दिया है जीरा। थोड़ा सा यहाँ पे कसूरी मेथी ऐड किया है। कसूरी मेथी का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है, तो इसी गरम तेल में ही यहीं पे ऐड करें ताकि वो भी थोड़ी रोस्ट हो जाए। साथ ही मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच के करीब कश्मीरी मिर्च पाउडर और करीब एक चम्मच मैंने ऐड किया इसमें लहसुन का पेस्ट। तो इन सारी चीज़ों को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे करीब एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसे मैंने इस तरह से पेस्ट बना लिया है। तो आप चाहें तो बारीक काट के भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन पेस्ट बना के ऐड करेंगे ना तो इसका जो स्वाद है और टेक्सचर एकदम अलग ही आता है। तो बस यहाँ पे प्याज को भी हम थोड़ा सा इस तरह से फ्राई कर लेते हैं।
तो प्याज को हमें बहुत ज़्यादा अभी नहीं भूनना है। तो अब हम ऐड करेंगे इसमें टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने दो टमाटर का इस तरह से पेस्ट बना लिया है। तो अब हम इसको मिक्स कर देंगे मसाले के साथ। और आप चाहें तो आप टमाटर को बारीक काट के भी ऐड कर सकते हैं। तो चॉइस आपकी है, आपको जैसा पसंद है वैसा आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो टमाटरों को मैंने थोड़ी देर के लिए ओपन ही पका लिया है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे करीब एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच लिया है मैंने धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच लिया है मैंने मिर्च पाउडर। और एक मैंने इसमें ग्रीन चिली ऐड की है जो काफ़ी बड़े साइज़ की थी तो तोड़ के मैंने ऐड कर दी है। तो बस मसालों को थोड़ा सा मिक्स करते हुए कुक कर लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा नहीं क्योंकि अभी हमें इन मसालों को ढक के पकाना है तो मसाले हमारे जले ना, इसीलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। और बस यहाँ पे हमें मसालों को ढक देना है और बस इन्हें हमें करीब एक से दो मिनट के लिए लो हीट पे पकाना है। तो करीब दो मिनट हो गए हैं मसाले को पकते हुए और यहाँ पे देखिए मसाला हमारा पक चुका है। तो मसाले को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे इसमें आलू। तो आलू को मैंने पानी से निकाल लिया था और आलू को मैंने इस तरह से जैसे लौकी में क्रॉस में चीरे लगाए थे ना, उसी तरह से मैंने आलू में इस तरह से देखिए चीरे लगा लिए हैं ताकि आलू में भी मसाला अंदर तक चला जाए। तो बस यहाँ पे हम आलू ऐड कर देंगे। और फ्रेंड्स अगर आप आलू नहीं ऐड करना चाहते हैं तो बस आलू को आप यहाँ पे स्किप कर दीजिए। तो आलू को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाले के साथ। और आप चाहें तो आप सिर्फ आलू की इस तरह से सब्ज़ी बना सकते हैं। तो देख रहे हैं ना, बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। तो साथ ही हम यहाँ पे थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा नमक यहाँ पे नहीं ऐड करना है क्योंकि लौकी में पहले से ही नमक ऐड किया हुआ है। तो यहाँ पे थोड़ा नमक ऐड करें। बस यहाँ पे इसको हम ढक देंगे, अभी पानी नहीं ऐड करेंगे। इसको ढक के हमें पकाना है ताकि आलू हमारे थोड़े से पक जाएं। तो अब देखिए यहाँ पे करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए मैंने आलूओं को पका लिया है। अच्छे से इसको मिला दीजिए। और अब तो मसाला बहुत अच्छे से कुक हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे लौकी। देखिए लौकी भी हमारी सॉफ्ट हो गई है। देखिए इस तरह से मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, देख रहे हैं ना। तो बस यहाँ पे लौकी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसमें जो प्लेट में ऑयल लगा है वो भी हम इसी में ऐड कर देंगे। और बस यहाँ पे अच्छे से हम इसको मिक्स कर देते हैं। तो सब्ज़ी तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है, आपको अभी से लग रहा होगा। तो अच्छे से मिला दीजिए इसको ताकि मसाला अच्छे से हर एक पीसेस में लिपट जाए। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी आपको उतना ही ऐड करना है जैसी आपको ग्रेवी चाहिए। तो ग्रेवी के अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पे करीब डेढ़ कप पानी ऐड किया है और कप आप देख ही रहे होंगे क्योंकि अभी आलू पकने बाकी हैं, तो जब तक आलू पकेंगे ग्रेवी थिक हो जाएगी। तो इसीलिए आप अपने अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड करें।
तो बस यहाँ पे अब हम थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको गरम मसाला नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे अब हम इसको ढक देंगे। ढक के हमें इसे करीब तीन मिनट के लिए कुक करना है। तो तीन मिनट बाद देखिए हम इसको इस तरह से पलट देते हैं। तो यहाँ पे अभी जो हमारे आलू हैं कुक नहीं हुए हैं, मैं आपको दिखाती हूँ क्योंकि इसको मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए आलू नहीं टूट रहे हैं, इसका मतलब ये आलू अभी कुक नहीं हुए हैं। तो दोबारा से हमें इसे अभी ढक के पकाना है। तो इसे हम ढक देंगे और ढक के हमें इसे तब तक पकाना है जब तक आलू अच्छे से कुक ना हो जाएं। तो अब देखिए करीब तीन से चार मिनट बाद मैंने आपको फिर से दिखाया है। तो टोटल मैंने इसको सात से आठ मिनट पकाया है सब्जी को और हीट को मैंने थोड़ा सा लो ही रखा था। तो देखिए इसमें ग्रेवी इस तरह से है और अब हम देखते हैं आलू हमारे पके हैं कि नहीं। और देख रहे हैं ना सब्जी का टेक्सचर कितना प्यारा लग रहा है। तो अब हम इसको देखिए तोड़ के दिखाते हैं। तो देखिए आलू बहुत अच्छे से टूट रहे हैं। तो आलू तो पक गए हैं और लौकी तो ऑलमोस्ट कुक हो गई है। तो लौकी भी मैश नहीं हुई है, तो लौकी को भी हमें मैश नहीं करना है। अच्छे से आप इसे चलाना हल्के हाथों से ताकि लौकी मैश ना हो। और बस यहाँ पे हरा धनिया मिक्स कर दीजिए और लीजिए हमारी Lauki ki sabji बहुत ही टेस्टी बनके तैयार है। और आप जिसे भी खिलाएंगे ना बस आपकी तारीफ़ ज़रूर होगी। तो इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। और इस तरह से lauki aloo ki sabji आपने नहीं बनाई होगी तो एक बार इस तरह से ज़रूर बनाएं और इसे इंजॉय करें रोटी पराठा या फिर राइस के साथ। तो मैं इसे इंजॉय करने वाली हूँ राइस के साथ क्योंकि मुझे ये राइस के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैंने बनाए हैं आज प्लेन राइस, तो इन्हें मैं आज इन प्लेन राइस के साथ खाऊंगी तो बहुत ही यम्मी लगते हैं। तो फ्रेंड्स तब तक आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब करके रखा है उन्हें तहे दिल से धन्यवाद। Thank you so much all of you आप सभी के सपोर्ट के लिए। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं Facebook पे तो Facebook पेज को फॉलो ज़रूर करें और Instagram पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.